Hello guys, stock market news for earn में आप सभी का स्वागत है। आज है नाइनटीन ऑफ जैन। दोस्तों बात करेंगे दो ऐसे स्टॉक्स के बारे में जिनमें ज़बरदस्त तेज़ी आपको देखने के लिए मिलने वाली है। तो दोस्तों आपको इन स्टॉक में पूरी अपॉर्चुनिटी मिल रही है मुनाफा बनाने की। अगर दोस्तों आप ऐसे स्टॉक्स में भी पैसा नहीं बना सकते तो डेफिनेटली दोस्तों आपके लिए पैसा बनाना मार्केट में काफ़ी मुश्किल होगा। क्योंकि दोस्तों Mazagon Dock शिप बिल्डर्स, दोस्तों इस स्टॉक को मैं पहले भी आपको रिकमेंड कर चुका था। मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर कौन सा लेवल होगा जहाँ पर आपको बाय करना है। तो दोस्तों वो दिन आ चुका है आज कि आपको यहाँ पर अब एक पोजीशन डेवलप कर लेनी चाहिए। अगर आपने पहले ही पोजीशन बना ली है तो डेफिनेटली दोस्तों आपने बहुत सही जगह पर इसको खरीद लिया है। क्योंकि दोस्तों अगर इसके टेक्निकल चार्ट को आप देखेंगे, उससे पहले दोस्तों इसका जो थोड़ा सा डेटा देख लेते हैं। और दोस्तों इसके डेटा पे आप देख सकते हैं कि तकरीबन अभी साढ़े छः हज़ार के समथिंग क्वांटिटी बाइंग में लगी हुई है। वहीं दोस्तों 45% की हो चुकी है डिलीवरी, यानी कि दोस्तों यहाँ पर डिलीवरी परसेंटेज काफ़ी अच्छा है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर जिस तरीके से आप देख पाएंगे ये टेक्निकल चार्ट जिसको मैं पहले ही आपके साथ डिस्कस कर चुका हूँ, ये है सपोर्ट ट्रेंड लाइन, ऊपर वाली है रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन, और दोस्तों ये बीच वाली भी एक इसका एक जो डेविएशन है जिस पर दोस्तों कभी-कभी सपोर्ट ले लेता है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सपोर्ट एक रेजिस्टेंस का काम करती है, बीच वाली भी लाइन जो आपके सामने बनी हुई है। तो दोस्तों फिलहाल आप देखेंगे तो आज हुआ क्या है दोस्तों, हुआ ये है इस स्टॉक में कि जहां पर मैंने आपको बताया था तकरीबन 45 के आरएसआई पर, वहीं पर आज आ चुका है दोस्तों इसके अंदर एक रिवर्सल। तो दोस्तों यहां पर देख सकते हैं आप जो गिरावट है वो सपोर्ट ट्रेंड लाइन पर खत्म हुई। और दोस्तों यहां पर क्या हुआ, यहां पर हुई है Bullish Engulfing, और दोस्तों बुल्स ने ले लिया है पूरा का पूरा यहां पे कंट्रोल। और दोस्तों ये स्टॉक आ चुका है अब बुल्स के कंट्रोल में। तो बुल्स ने दोस्तों यहाँ पर जो कंट्रोल ले लिया है, इसमें जो Bullish Engulfing है इसमें आप समझ जाइए ये स्टॉक दोस्तों उड़ने वाला है। और दोस्तों डेफिनेटली आपको समझ जाना चाहिए कि तकरीबन जो ऊपर वाली इसकी रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन है वहां तक दोस्तों ये स्टॉक जाएगा। यानी कि दोस्तों अगर तकरीबन इसके करंट मार्केट प्राइस को अगर आप देखेंगे जो कि तकरीबन तकरीबन दोस्तों आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा 278 के लगभग, यानी कि दोस्तों तकरीबन तकरीबन 279 ये चल रहा है। और दोस्तों आपको यहाँ पर न्यू हाइज यहाँ पर बनते हुए दिखाई पड़ेंगे। इसलिए दोस्तों तकरीबन जो टारगेट बनेगा मे पॉसिबल 325 के ऊपर ही जाएगा। इसलिए दोस्तों आपको यहाँ पर पोजीशन ज़रूर बनानी चाहिए नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन पर, उसको आपको बिल्कुल भी चूकना नहीं है। बहरहाल अगर आप यहाँ पर चाहते हैं कि एग्जिट कहाँ पर ढूंढें, तो दोस्तों अगर आप यहाँ पर एक पोजीशन लेना चाहते हैं स्विंग ट्रेडिंग के लिए तो डेफिनेटली मैं कहूँगा जिस तरीके का यहाँ पर सपोर्ट से Bullish Engulfing हुई है उसके हिसाब से दोस्तों आप इसको यहीं पर एग्जिट करें जब दोस्तों तकरीबन यहाँ पर ये ऊपर वाली रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन के पास आए। तो दोस्तों अपने आप में काफ़ी अच्छा स्टॉक है, काफ़ी दिन पहले ही मैंने आपको रिकमेंड कर दिया था। तो दोस्तों दूसरा स्टॉक कौन सा है, NCC. NCC में क्या हो रहा है दोस्तों, NCC में फिलहाल आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक ट्रायंगुलर पैटर्न बन चुका है।
आप देख सकते हैं कि सपोर्ट ट्रेंड लाइन से, जो कि सपोर्ट ट्रेंड लाइन है, उससे दोस्तों इसको सपोर्ट मिला था। मे बी यहाँ पर एक ब्रेकआउट की हमको सिचुएशन दिखाई पड़ रही थी, चूंकि ऊपर वाली जो लाइन है वो रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन है, ये एक रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन है, नीचे एक सपोर्ट ट्रेंड लाइन है। आप देख सकते हैं सपोर्ट से ये ऊपर गया। फिलहाल दोस्तों ये अभी ऊपर नहीं जाएगा, डेफिनेटली ये नीचे की तरफ आएगा और इस सपोर्ट ट्रेंड लाइन से फिर आपको इसमें एक ब्रेकआउट देखने के लिए मिलेगा। यानी कि दोस्तों अभी ब्रेकआउट में थोड़ा सा समय इसमें लगेगा, लेकिन दोस्तों जैसे कि मैंने आपको पहले मेजागॉन के बारे में बताया था, वैसे ही दोस्तों इस स्टॉक के अंदर भी मैं आपको बता रहा हूं। तो दोस्तों यहां पर ये तकरीबन 40 के आरएसआई के समथिंग आएगा। तो अभी दोस्तों इस स्टॉक के अंदर अभी एक सिचुएशन बनी हुई है, चूंकि दोस्तों इसमें ब्रेकआउट की कोई सिचुएशन नहीं है। मे बी अगर इसमें ब्रेकआउट हो जाता है तो डेफिनेटली आपको पोजीशन उस टाइम बनानी पड़ेगी। लेकिन दोस्तों अभी यहाँ पर मुझे लगता है कि ये जो रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन है उससे दोस्तों नीचे ही आपको जाता हुआ दिखाई पड़ेगा और अपने चार्ट को पूरा कंप्लीट करेगा। उसके बाद ही सपोर्ट ट्रेंड लाइन से ऊपर जाते हुए आपको देखने के लिए मिलने वाला है। लेकिन उससे पहले दोस्तों ये जो इसकी आरएसआई की स्ट्रेंथ है जो अभी तकरीबन 55 के लगभग है, फिर बाद में दोस्तों ये तकरीबन 40 के लगभग आपको देखने के लिए मिलेगी। इसलिए दोस्तों अभी इसमें गिरावट की पूरी एक सिचुएशन है, अभी आपको गिरावट के लिए वेट करना है। जैसे ही सपोर्ट ट्रेंड लाइन के पास ये आएगा आपको वहां पर इसको बाय करना है और जैसे ही दोस्तों इसमें ब्रेकआउट होगा डेफिनेटली आपको इस स्टॉक में एक ज़बरदस्त तेज़ी देखने के लिए मिलेगी। तो दोस्तों अपने आप में दोनों ही स्टॉक ज़बरदस्त हैं। मेजागॉन में आपको बस पोजीशन बनानी है नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन पर, और दोस्तों NCC में थोड़ा सा वेट करना है। जैसे ही ये सपोर्ट ट्रेंड लाइन के पास आता है एक रिवर्सल कैंडल बनती है, डेफिनेटली आप बाय कर लीजिए, आपको बढ़िया मुनाफा बनाने का मौका मिलने वाला है दोनों ही स्टॉक में। तो चलिए दोस्तों यार अपनी वीडियो को मैं यहीं पे खत्म करूँगा। आप सुनूंगा अपनी अगली वीडियो में। चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करिए, उसके आगे जो बेल आइकन दोस्तों तो प्रेस कर दीजिए, आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा लाइक कर दीजिए और फ्रेंड के साथ घूमना भूलिएगा। Thank you.